So hey what is up guys, तो मेरे भाई लोग कैसे हो, स्वागत है आपका PUBG Mobile Lite gameplay वीडियो में और इस वीडियो में दो मैचेस है और उन दो मैचेस में मैं ऐसी गलती करता हूँ जिस वज़ा से मेठिल जाता हूँ तो अगर आप वो गलती करते हो जो मैं करता हूँ इस मैच में और इसके आने वाले अगले वाले मैच में और वो गलती अगर आप करते हो तो आपके साथ सिर्व एक ही चीज़ होगी वो है आपकी पेटी बन जाएगी हाँ तो यार इन दोनों मैचे इसमें मैंने क्या गल्टी की वो आपको थोड़ा आगे पता चलेगा पहले मैच में आते हैं और फिलाल मैं उतर चुका हूँ स्टेडियम पे और यहाँ पे मेरे अलावा कोई नहीं आया होता तो मैं फटाफत से ये दो सस्तीगण उठाता हूँ वेक्टर और मैक्स और इसी को लेके गाड़ी लेता हूँ और गाड़ी लेता हूँ कि मुझे यहाँ पे एक बॉट देखता है और बॉट के पास देख रहे हो M4 और DP पड़ी है और यहाँ मैं वेक्टर जैसी सस्ती गन लेके गुम रहा हूँ और यहाँ बॉट महेंगी महेंगी गन उठा के गुम रहा है और भाड़ी के लेख देखता है झाल झाल हाथ हो यार इस बंदे को पहले बाद में M4 और Dp उठा लेता हूँ और उसके बाद गाड़ी लेता हूँ तभी मुझे कोई सामने से पहलने की कोशिश करता है और वहां से मुझे कोई फायरिंग कर रहा होता है तो वहां रुकता नहीं हूं यहां पर साइड वाले घर में आके रुकता हूं और रस्ते पर एक बंदा भी दिखा था जिसे मैंने गाड़ी से मालने के कोशिश की थी लेकिन यार वो मरता नहीं तो मैं सीधा गाड़ी यहां पर रोकता हूं और उसके बार फटा-फट घर में टीपीपी ले रहा होता हूं तो टीपीपी लेते लेते मैंने सुचा क्यों ना एक नेड कर लूँ और नेड करी रहा था तब ही वह बंदा आ जाता है तो इसे देखो कैसे पेलते हैं तो इस बंदे को तुम्हें नॉक करता हूं और इसके टीमेट भाई उपर रश कर देते हैं तो देखो इसके टीमेट को क्या ही पेलते हैं हाथ और इसका एक बंदा सुम्हें उपर मावली से ही नॉक कर देता हूं और जिसको मैंने पहले नॉक किया तो इसकी किल भी मुझे मिल जाती है और इसे भी नॉक कर दिया और अब इसे बचाने इसका एक और टीमेट गाड़ी लेकर यहां पर आता है काफी अच्छा टीमेट है तो यहां पर मैं उपर टीपी ले रहा होता हूं तभी मुझे पीछे आवाद आती कि नीचे बंदा है तो मुझे लगा था यह बंदा तो यार यह अपने टीमेट को रिवाइब दे रहा था हूं इसे बहुत अच्छी बात है अपने टीमेट को बचाने आया था लेकिन अब इसकी भी पेटी बन गई और जैसे ही मैं इसकी पेटी बनाता हूं एक और स्कॉड गाड़ी लेकर यहां पर आ जाती है तो यार अब मैं गलती कर बैठता हूं तो मैं उपर जाने के बाद मुझे टीपी पे लेना चाहिए था या फिर अलग कुछ करना चाहिए था लेकिन मैं क्या करता हूं पीछे बाट मिलता है तो बाट को डीपी से पेलता हूं और उसके बार उसको वहीं पर खतम करने की मतल तो जैसे ही मैं बॉट को फिनिश करता हूँ पीछे बनता है जो कि मुझे उस टाइम दिखा नहीं था अब दिख रहा है हाँ तो यार आपको भी मैं कहना चाहूँगा अगर बॉट आता है आपकी फाइट में और ऐसी फाइट जब आपके चार-चार बंदे रश कर रहे हो तो भाईया मत करो बॉट को छोड़ दो अगर आपके पास टाइम है तो बॉट को पेलो लेकिन ऐसा जब आप घर के उपर और आप पे बंदे रश कर रहे हैं तो यार बॉट में पेलो मेरे जैसे चमन मत बनो तो अगर मैं बॉट को नहीं पेल रहा होता तो मैं जिन्दा होता लेकिन मैं मर चुका हूँ तो आओ चलते हैं दूसरे मैच पे हाँ तो इस वाली मैच में आपका स्वागत है और इस वाली मैच में भी मैं एक गलती करता हूँ वो गलती मैं आगे करूँगा फिलाल में उतर चुका हूँ ओल्ड भसीन में और उतरते ही मुझे उजी मिलती है और कुछ नियत्ते बंदे भी दिखते है और सबसे पहले आप ये बाट देखो हाँ तो ये बाट तो भाई चट के उपर ये लैंड कर गया था तो इस बाट को पेलने के बाद और एक नियत्ते बंदे को पेलने के बाद नीचे घर में मुझे फुटस्टेप आते हैं तो इसे भी देखो कैसे पेलते हैं हाँ तो इस बंदे को भी पेल दिया और इसके पास से में एक एम उठा लेता हूँ और सामने मुझे एक बाट दिखता है तो मैं उसे पेलने के कोशिच करता हूँ लेकिन नहीं पेल पारता हूँ तो मैं इस बाट को पेलने जाता हूँ और वहाँ पे एक और बाट मिलता है तो उन दोनों बाट को भी निप्टा लेते हैं और फिर बात करेंगे उस गलती के बारे में और आपको दिखाएंगे भी कि वो गलती क्या थी अद्सरा आपको पर आपको जहीं पुआअग ब может क्या रंजिशा इन מא जबल्ती कि वपको आपको गिजिता मैं और आम तो वोलती कि वीक पलती हैं और एम तो हूए हां तो इन बॉट को पेलने के बाद मैं आगे जाता हूं आगे मुझे फाइरिंग की आवाद सुनाई देती और मैं वहां पे जाता हूं तो वहां पे एक बंदा दिखता है मुझे जिसे में पेलने की कोशिश भी करता हूं तो यहां पे मैं फॉल बैक करता हूं और इस घर नहीं है तो यहां पे मैं फॉल बैक करता हूं और इस घर में आता हूं और इस घर में आने के बाद 3X और UMP45 जो की एक सस्ती गन है UMP9 भी एक जहर थी लेकिन ये जबसे इसको UMP45 बनाया है इसे क्यों डाला इदर पब जी में डालने की जरूरती क्या थी तो यहां पे मैं गलती कर बैठता हूं मैं क्या करता हूं छट प मैं उन्हें रश करने देता फिर पकड़ता लेकिन मैं उन्हें उपन में पकड़ता हूं मैं उपन में नहीं होता वो ओपन में होते लेकिन उन्हें मैं साफ साफ दिख दिखरा होता हूं क्योंकि मैं भी ओपन में खड़ा होता हूं भाईया छत पे हूं लेकिन फिर भी से अच्छे से पकड़ता उनको तो मैं उन सब को मार सकता था और यहां पर मैं स्कौर्ड वाइप कर देता लेकिन मैं यहां पर गलती कर बैठता हो तो यह गलती और जो मैंने आपको पहले मैच में दिखाई वह गलती तो यार यह दोनों गलती जो मैंने आपको दिखाई है य क्यूकि सामने चार बंदे यां और वो चारों आपको लेगा हुआ आपे दोफ़ के चारों को चोड़के आप बीच में एक बंदे को रिख भी तेकि ने की खुशिज़ करोगे तो बाकी बंदे आपको पेलेंगे ही पेलेंगे हाथ वैर इस वीडियो को लाइक करना अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना और अगर आपको यह वीडियो अच्छी नहीं लगी तो करो सब्सक्राइब क्यूंकि वीडियो अच्छी नहीं लगी तो करो सब्सक्राइब और बेल आइकन पर प्रेस जरूर करना हाँ तो यह राज के लिए बस इतना ही बाबाई